Hello guys, gardening tips and lot more channel में स्वागत है आपका। तो आज मैंने चाहा एक नींबू के ऊपर एक वीडियो बना लेते हैं, क्योंकि अब नींबू के जो भाव है वो भी बढ़ रहे हैं। मैंने चाहा गर्मियों के अंदर हमारे जो सब्सक्राइबर है वो क्या करे जो इनके नींबू के पौधे के अंदर बहुत ही अच्छे से जो नींबू है वो आए और इसके जो साइज़ है वो भी बढ़े और गर्मियों के अंदर कौन कौन सी चीज़ों का ख्याल रखे जिससे कि जो इसके नींबू के जो पत्तियाँ होती है प्लांट की वो पीली ना हो। तो आज का ये छोटा सा वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहले बात करें तो मैं आपको मेरा प्लांट दिखाता हूँ कितनी अच्छी तरीके से जो हेल्दी है पूरा प्लांट। आप देख ही सकते हो इसके अंदर जो ग्रोथ है वो भी कितनी अच्छे से हो रही है और इसके अंदर जो नींबू है वो भी बहुत ही अच्छे से लगे हुए हैं और इसकी जो साइज़ है वो भी बहुत ही अच्छे से बढ़ रही है। तो आपको मैं पूरे प्लांट को पहले दिखाता हूँ किस तरीके से इसकी जो ग्रोथ है वो चल रही है। तो आप यहाँ पे देख ही सकते हो कितने अच्छे से जो नींबू है वो भी बन रहे हैं। तो आप भी इस तरीके से अपने प्लांट के अंदर नींबू या फिर किस तरीके से इसकी केयर कर सकते हो, इसकी दो टिप्स बताऊँगा कि गर्मियों के अंदर आपको क्या करना है। तो पहले बात करें तो इस तरीके से हमें जो इसकी मिट्टी है या फिर आपने जिस साइज़ का जो गमला लिया है इसके ऊपर इस तरीके से हमें जो मिट्टी है इसे किसी भी चीज़ की मदद से इस तरीके से निकाल देनी है इस तरीके से ऊपर की साइड। और हम कोकोपीट की बात करें, आपने देखा ही होगा कि जो नारियल के छिलके से बनती है, इसका हम पहले बताते हैं कि किस तरीके से इसको यूज़ करना है गर्मियों के अंदर। तो आप देख ही सकते हो कि इस तरीके की जो कोकोपीट आती है इसे हमें इस तरीके से जो, जो मिट्टी है इसके ऊपर हमें इजीली इस तरीके से एक या दो लेयर बना देने हैं, जिससे कि जो कोकोपीट है वो बहुत ही अच्छे से जो पानी का जो संग्रह करती है और इसके अंदर मॉइस्चर बना के रखती है। हमें इसके अंदर रोज़ पानी देते हैं तो इसके अंदर जल्दी से ऊपर का जो लेयर है वो सूख जाता है, तो इसकी वजह से इसके अंदर जो मॉइस्चर है पानी का वो जल्दी सूखे ना, इसीलिए हमें इस तरीके से कोकोपीट गर्मी के अंदर हमें डाल देनी चाहिए। और दूसरा भी मैं आपको एक दिखाता हूँ जिसकी मदद से आप गर्मियों के अंदर प्लांट को बचा सकते हो। तो इस तरीके से हमें जो कोकोपीट है इसकी जो लेयर है एक इस तरीके से पूरे मिट्टी के ऊपर बिछा देनी है इस तरीके से। तो हम बिछ-, बिछा देते हैं इस तरीके से। और एक दूसरी बात करूँ तो हमें जो प्लांट है इसे अभी हम गर्मी पड़ना स्टार्ट हो चुकी है तो हमें इजीली इसको सेमी शेड एरिया में या फिर जो ग्रीन नेट आती है इसके नीचे हम इसे रख सकते हैं, क्योंकि ठंड के मौसम में तो हमने इस प्लांट को कुछ नहीं होता, पर अब जब गर्मी जब ज़्यादा पड़ेगी तब इस प्लांट के अंदर पीली पत्ती या फिर मर भी सकता है, इसलिए हमें सेमी शेड एरिया में इसे रख देना चाहिए। और दूसरी बात करें तो इसके ऊपर आपको पता ही होगा मैंने एक वीडियो बनाया भी हुआ है, तो उसके ऊपर भी आपने बहुत ही अच्छे व्यू दिए थे। तो इस वीडियो को भी बहुत ही अच्छे से आप लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। तो मैं वो दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको वो करना है। तो इस तरीके से एक कपड़ा लेना है। कपड़ा लेने के बाद हमें जो नीचे की साइड जो हमने कोकोपीट बिछाई वो नहीं है आपके पास कोकोपीट, तो इस तरीके से जो कपड़ा है इसे हमें इस तरीके से चारों साइड हमें इस तरीके से बिछा देना है, इस तरीके से पूरा।
बिछाने के बाद हमें इसके ऊपर पानी देना है, जिससे कि कपड़े के अंदर जो पानी है वो रुका रहेगा और जो हमारा मिट्टी का जो पानी के अंदर जो मॉइस्चर है वो भी बना रहेगा। तो इस तरीके से आप गर्मियों के अंदर नींबू के पौधे को बचा सकते हो और इस तरीके से छोटे छोटे नींबू को बहुत ही जल्द बढ़ा सकते हो। तो आज का छोटा सा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना, जो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को। मिलते हैं अगले वीडियो में।